दोस्तो उत्तर प्रदेश के कानपूर के कोहना थाना सेत्र की रहने वाली 19 साल की निसा को गाउं के ही रहने वाले रंजीत पाले से प्यार हो गया एक दिन रात के अंधेरे में रंजीत पाले निसा का गेम बजा रहा था तभी निसा की मा मधुली देवी ने इन दोनों को देख लिया बेटी और उसके प्रेमी को आपत्य जनक इस्तिती में देखकर मधुली देवी ने उन दोनों को खूप खरी खोटी सुनाई और ये बात अपने पती को बताने की धमकी देने लगी निसा और उसका प्रेमी रंजीत जानते थे कि निसा के बाप का पुराना क्रिमिनल रिकॉर्ड है वो पिछवाडे में पितल भरने में देर नहीं लगाता है इसलिए ये दोनों बुरी तरह से डर गए निसा और रंजीत मधुली देवी के पैर पकड़ कर मापी मागने लगे उन दोनों को अब अपनी मौद बेहत करीब नजर आ रही थी रंजीत मधुली देवी से बोला आप जो कहोगे मैं वही करूँगा आज के बाद आपकी बेटी से नहीं मिलूँगा आप मुझे सिर्फ एक बार माप कर दो मधुली देवी ने कहा मैं तुझे माप तो कर दूँगी लेकिन तुझे अभी के अभी मेरा भी गेम बजाना होगा दोस्तों कहते हैं मरता क्या नहीं करता अपनी जान बचाने के लिए रंजीत पाले को ना चाहते हुए भी अपनी प्रेमिका के सामने उसकी माँ का गेम बजाना पड़ा मधुली देवी का पती ज्यादतर घर से बाहर ही रहता था उसका भी इंजन सर्विस माग रहा था लिहाजा उसने रंजीत पाले को इतना जबरदस्त मजा दिया कि रंजीत प्रेमिका निसाल से ज्यादा उसकी मा के तरफ आकरशित हो गया जिसके बाद ये सिल्सला लगाता चलता रहा रंजीत बारी बारे से मा और बेटी दोनों की हस्रतों को पूरा करता था लेकिन उसका जुकाओ मा की तरफ ज्यादा था क्योंकि अनुभवी कोई चीज होती है दोस्तों लगातार कई महनू से रंजीत पाले दोदो महलाओं को डोज दे रहा था जिस वज़े से अब इसमें उसकी रूची कम होने लगी रंजीत हमेशा पहले मा के सांथ करता था फिर बाद में बेटी के सांथ करता था लेकिन दूसरी बार उसका जो सकम हो जाता था इस बात से निशा परिसान रहने लगी इस समस्या से निजात पाने के लिए निशा एक दिन medical store में गई और वहां से रंजीत के लिए कुछ sex बर्दक दवाईयां खरीद कर लाई लेकिन दुर्भाग के से मेटिकल स्टोर वाला निसा के भाई सतीस का दोस्त निकला उसने ये पूरी बात सतीस को बता दी जिसके बाद सतीस को अपनी बहन पर सक्ख हो गया उसने ये बात अपनी मा को बताई तो मा ने कहा ठीक है मैं पूछ कर बताऊंगी जिसके दूसरे दिन मधुली देवी ने अपने बेटे से कहा कि निसा से ये दवाई पडोस में रहने वाली किसी महला ने मगाई है सतीष ने उस महला से पूछा तो उसने इस बात से इंकार कर दिया जिसके बाद सतीष को अपनी मा और अपनी बेहन दोनू के चरीतर पर सक्थ हो गया अपनी मा और बेहन की हकीकत को जानने के लिए सतीष ने अपनी जिग्रियार विनोद को उनके पीछे लगा दिया अब विनोद इन दोनू की जासुसी करने लगा दो दिन बाद विनोध ने सतीस को बताया कि तेरी माँ और बहन का किसी के साथ अवेज संबन्द तो है लेकिन ये पता नहीं चल पाया है कि किस के साथ है सतीस को तो पहले से ही पूरा सक था अब दोस्त ने ये बात कह दी तो उसका सक यकीन में बदल गया जिसके बाद उसने घर आकर अपनी माँ और बहन की खूप पिटाए लगाई और दोनु का घर से बाहर जाना बंद कर दिया दोस्तो अब ये दोनु माँ बेटी अपने प्रेमी से नहीं मिल पा रही थी और योन सुक प्राफ्ट करने के लिए बिन पानी मसली की तरह फड़़़ाने लग गई थी क्योंकि अब इन दोनु को रंजीत के गठीले बदन और उसके नमकीन पसीने की लत लग सुकी थी तभी इनको पता चला कि सतीस को इनकी असलियत बताने वाला बिनोध है बिनोध ही वो सक्स था जिसने इनकी मौज मस्ती भरी जिंदगी में ग्रहन लगाय था इन दोनु मा बेटी ने उसी समय फैसला ले लिया कि बिनोध की निर्मम तरीके से हत्या करके उससे बदला लिया जाएगा इसके लिए इन्हों ने किसी तरह अपने प्रेमी रंजीत पाले से संपरके किया और कहा कि जब तक बिनोध जिंदा है तब तक हम नहीं मिल पाएंगे इसलिए बिनोध को मौत के घाट उतारना बहुत जरूरी है दोनु प्रेमिकाओं के कहने पर रंजीत पाले बिनोध की हत्या करने के लिए राजी हो गया रंजीत ने बिनोध की तरब दोस्ती का हाथ बढ़ाया बिनोध को मालूम नहीं था कि यही वो सक्स है जो उसके दोस्त की मा और उसकी बेहन का गेम बचाता है किसी खत्रे से अंजान बिनोध ने रंजीत से दोस्ती कर ली फिर रंजीत एक दिन बिनोध को दारू पियने के बहाने एक सुनसान जगे बेर ले गया और वहां तार से गला घोट कर उसकी हत्या कर दी काफी दुनों के मेहनद मसकत के बाद पुलिस ने आखिरकार बिनोध के हत्यारे रंजीत पाले को गिरफतार कर लिया गिरफतारी के बाद रंजीत पाले ने इस हत्याकांट का पूरा खुलासा कर दिया जिसके बाद पुलिस ने रंजीत की दोनु प्रेमी का मा बेटी को हत्या के लिए रंजीत को उक्साने के आरोप में गिरफतार कर लिया और इन तीनु को जेल भेज दिया दोस्तों उम्मीद करता हूँ चर्ती जवानी और हवस की ये कहानी आप पूरी तरह से समझ गये होंगे इस हत्याकांट के बिसे में आपकी क्या राय है नीजे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं धन्यबाद